जय हिंद। इससे पहले की वीडियो में हम आपको आईपीसी और सीआरपीसी की धाराओं के बारे में समझा दिए थे, एफआईआर और जीरो एफआईआर बता दिए थे और बता दिए कि चार्जशीट दायर करने के बाद जब मामला कोर्ट में चला जाता है, ट्रायल हो रहा होता है, तो उस दौरान आपको जेल में भेज दिया जाता है अगर अपराध बड़ा है तब। अब जेल में समझते हैं कि खाना कितने टाइम दिए जाते हैं और कितने खाना दिए जाते हैं। क्या आप बाहर से जेल के अंदर खाना ले जा सकते हैं और क्या उम्र कैद 14 साल की होती है और जेल में एक दिन 24 घंटे का ना होकर क्या 12 घंटे का होता है, और फांसी की सज़ा सुनाते दौरान जज कलम क्यों तोड़ देता है, और फांसी से पहले कौन कौन सी ऐसी इच्छाएं हैं जिसे आखिरी ख्वाहिश समझ के पूरी की जा सकती है। देखिए, जो जेल होता है वो राज्य सरकार के अधीन काम करता है और जेल की जो पुलिस होती है वो नॉर्मल पुलिस से अलग होती है। ये इसका प्रशासन पूरी तरह इस जेल प्रशासन के अंदर होता है। इसमें बहुत कम पुलिस वाले होते हैं, जो ज़्यादा मिलेंगे आपको बाहर ही, अंदर पुलिस वाले बहुत कम मिलते हैं। अंदर का जितना काम होता है वो कैदी ही करते हैं। कैदी जब शुरू में जाते हैं तो उन्हें नंबर नहीं दिया जाता है। हाँ, जब उनकी सज़ा मुकर्रर कर दी जाती है, ज़्यादा दिन की सज़ा है, तब उन्हें नंबरदार बना दिया जाता है। ऐसे आप जाइएगा 10 दिन 14 दिन के लिए तो नंबर नहीं बनाएगा, ऐसे ही छोड़ देगा, यही कपड़ा पे छोड़ देता है, कपड़ा भी नहीं देगा आपको अलग से। लेकिन हाँ, अगर ट्रायल लंबा चलने वाला आपका तब आपको नंबर देगा और आपको बैरक बताएगा किस बैरक में। उसमें कई बैरक होते हैं, यानी सेक्शन होते हैं, मतलब खतरनाक वाले को किस साइड में रखना है, जो नॉर्मल आया है पता है, जेलर को पता है कि भाई सब ये आया अभी 7 दिन में चल जाएगा, तो उसको दूसरे बैरक में रखता है। जेल में नाश्ता खाना सब टाइम, तीनों टाइम मिलाकर हर अलग अलग राज्यों में अलग अलग खर्च किए जाते हैं कैदियों के ऊपर। अगर भारत के आप टोटल राज्यों को लेंगे तो पर डे एक कैदी के ऊपर लगभग 52 रुपए का खर्च आता है ये जेल मेन्यू के हिसाब से। जेल में जो नाश्ता दिया जाता है सुबह 7 बजे नाश्ता आ जाता है, जिसमें एक चाय का रहना कंपलसरी है। चाय के अलावा आपको कभी चना दिया जाएगा, कभी परोटी, ब्रेड, बिस्किट वगैरह दे सकता है या दलिया दे सकता है। ये सब बिस्किट वगैरह ये अंदर ही बनता है जेल के, ये काफ़ी अच्छा होते हैं सब। नाश्ता तो कम से कम ठीक देते हैं सब वो। दोपहर का लंच 11 से 12 बजे तक आ जाता है। लंच में अगर आप देखेंगे तो रोटी चाट हो रहेगी और आपको थोड़ा सा चावल और दाल दिया जाएगा। सब्जी कोई भी मौसमी सब्जी हो सकती है। दाल इतना रहेगा कि वो पानी की तरह पतला रहेगा दाल। आपको इस पर एकदम हल्का खाना दिया जाता है। रात का खाना भी दिन के खाने के समय सेम रहता है, बट रात के वक्त में चावल आपको नहीं दिया जाता है। रोटी जो दे दिया जाता है वो 6 दे देते हैं, चावल नहीं दिया जाएगा। दाल और सब्जी नॉर्मल टाइप की सब्जी रहती है जिससे खा के आप बीमार न पड़े। रात का खाना जो है ना वो शाम 5 बजे रेडी हो जाता है। आपका मन उसी टाइम खाइए या रात 9 बजे खाइए, उससे मतलब नहीं है, वो वहीं दे देगा। रात में खाइएगा तो आपको कोई गर्म करके देने वाला नहीं है, क्योंकि कैदी ही इस खाने को बनाए रहते हैं। इस खाने को जानबूझ के इतना हल्का रखा जाता है, तेल नमक मसाला मतलब एसिडिक चीज़ नहीं रखा जाता है, मतलब एकदम सादा दिया जाता है ताकि आप बीमार ना पड़े। क्योंकि जेल के अंदर जो हॉस्पिटल होता है बहुत नॉर्मल होता है, थोड़ी बड़ी चीज़ का इलाज हो सकता है। जेल के अंदर तो कई बार ऐसा होता है कैदियों को खाना सूट कर जाता है, आते हैं दुबला पतला मोटा के चले जाते हैं कैसे कैदी यहाँ से। देखिए, जेल के अंदर उसका अपना कैंटीन भी होता है जहाँ से आप अपने ज़रूरत की चीज़ों को खरीद सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी को एक्स्ट्रा खाना खरीदना है तो वो एक्स्ट्रा ले सकता है, उसे लिखवाना पड़ेगा कि भाई जेलर साहब से कि भैया हमको इतना में पेट नहीं भर रहा, हमको 12 गो रोटी दीजिए, तो उसको दे देगा, खाना एक्स्ट्रा दे सकता है।
आप चाहते हैं कि बाहर से मंगवा दे, घर से खाना मंगा दे, तो इसके लिए भी लिखवा के मंगाना पड़ेगा। लेकिन ये क्या होता है कि आपको बार बार अलाउ नहीं किया जाएगा, खाना आएगा तो वो भी चेक किया जाता है, बार बार अलाउ नहीं करेगा। हाँ, लेकिन घर से जो मिलने उलने जाते हैं लोग, अचार सलाद वलाद का सामान दे देते हैं, क्योंकि आपको जब चटनी अचार ये सब वहाँ पर नहीं मिलता है। वहाँ जब जाइएगा तो आपको बर्तन वर्तन खरीदना पड़ेगा, प्लास्टिक के चम्मच वगैरह रहते हैं सब, नहीं तो ऐसे दे देगा स्टील उस्टील का तो घोप घाप देगा सब अपने में, सब वहाँ छाटले पहुँचता है सब। वहाँ की कैंटीन से आप खरीद सकते हैं, आपके पास पैसे रहने चाहिए और आपकी फैमिली से भी जो सामान आता है आप उस सामान को रख सकते हैं। देखिए, जब आप जेल में जाते हैं तो जेन्युइन आप कुछ पैसे लेके जाते हैं, और अगर लंबे दिन तक रह गए तो जो आपसे मिलने जाता है वो भी पैसे आपको दे देता है। लेकिन इस पैसे का मिसयूज हो सकता है, जो आपसे सीनियर कैदी हैं सब ना, जो मरखा टाइप का छीन लेंगे सब पैसा। तो इसको बचने के लिए क्या किया गया है कि जो जेल है, जेल का अपनी करेंसी होती है, ये भारत सरकार वाला रुपया RBI वाला नहीं चलता है, वहाँ कूपन चलता है। ये कूपन जो होते हैं आपके पैसे को कूपन में बदल दिया जाता है, तो आपकी करेंसी कूपन में बदल दी जाएगी और आप मैक्सिमम 2000 रुपये का ही कूपन रख सकते हैं। वो कूपन आपको 2 रुपये का मिलेगा, 5 रुपये, 10 रुपये, 20 रुपये का, इसी टाइप का कूपन मिलेगा, ये आपको दिया जाएगा। अब इस पे ना एक विशेष कोड किया जाता है कि भाई आप ही के नंबर का ये रहेगा, आप ही के नाम का, तो दूसरा कोई इसको चला नहीं सकता है कैंटीन में ले जाकर, इसलिए इससे आप आराम से बच सकते हैं। ये रखेगा तो कोई भी चला सकता है। और 2000 से ज़्यादा आप नहीं रख सकते हैं कैश, अगर कैश पकड़ा गया तो जब्त कर लिया जाता है और आपकी सज़ा भी बढ़ा दी जाती है। हालांकि बहुत से पहुंचने जो जान पहचान वाले कैदी होते हैं सब सीनियर, बहुत व्यवहार बना लेते हैं सब, अंदर बहुत सारी सुविधाएं ले जाते हैं सब। मोबाइल अलाउ नहीं है फिर भी अंदर मोबाइल मिल जाता है। जेल में आप जाके मिल भी सकते हैं, आप परिजन है तो भी मिल सकते हैं, आप उसके मान लीजिए दोस्त यार कुछ भी है आप जाके मिल सकते हैं। मिलने के लिए आपको 2-3 चीज़ें चाहिए। आपको पहले उस कैदी का नाम पता होना चाहिए, पिता का नाम और किस जेल नंबर में है। इसके लिए आप ऑनलाइन फॉर्म भर देंगे तो आपको नंबर वेट नहीं करना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ जाइएगा तो ऑफलाइन में 15 रुपये का पर्ची कटाइएगा तो 3-3 घंटा तो पहले आप ही को लाइन में खड़ा कर देगा और तब आपको मिलाएगा। आप ऐसे बाहर खड़े रहेंगे, अंदर कैदियों का ही एक कमरा होता है, अंदर से उसमें घुसा दिया जाता है, वो अंदर रहते हैं, आप बाहर रहते हैं। यहाँ बात कर सकते हैं, यहाँ CCTV recording वगैरह नहीं होता है। यहाँ आप सामान भी दे सकते हैं, बाहर के जो सिपाही खड़े रहते हैं कि अंदर जाके उस कैदी को दे दीजिएगा। ये सामान चेक करेंगे, अच्छा ठीक ठाक रहेगा तो दे देंगे, अगर इलीगल रहेगा तो ये लोग नहीं देते हैं और आपकी सज़ा को बढ़ा देते हैं। तो आप मिल सकते हैं। मिलने का टाइम 10 बजे से 3 बजे तक होता है, उसके 3 बजे के बाद जाएंगे तो मिलने नहीं देगा, 10 बजे से पहले जाएंगे तो नहीं मिलने देगा। आप वहाँ जाए कि अगर किसी से मिलने जाते हैं, देखिए कई बार ऐसा भी होता है कि फर्जी FIR में किसी को फंसा दिया जाता है, वो भी बता देंगे कि फर्जी FIR होता है तो कैसे आपके नाम को हटाया जा सकता है। और बहुत से स्टूडेंट्स को इस बात का डर रहता है कि जब वो तैयारी कर रहे होते हैं तो उनका पड़ोसी वाला उल्टा सीधा केस में फंसा देता है, FIR करा देता है, तो वो टेंशन में आ जाते हैं कि मेरी नौकरी चली जाएगी। अरे भाई साहब हम गारंटी देते हैं नहीं नौकरी जाने देंगे। अब उसको भी वीडियो में समझा देंगे कि कैसे आपके ऊपर FIR हो गया है तो उसे कैसे कटवा सकते हैं। और आप स्टूडेंट हैं, आपका FIR हो गया, नाम चला गया, फिर भी आपका जॉब होगा, गारंटी बोलते हैं कि होगा। अब बहुत से लड़कों का ऐसा कराए भी हैं और नियम है, हम क्या अपने घर से कराएं, नियम है, बस आप नहीं जानते वो अलग बात है। तो आप उन लोग के लिए गिफ्ट वगैरह लेते जाइएगा। गिफ्ट मतलब क्या चाहिए, खाने पीने का अचार वचार ले लीजिएगा, थोड़ा सा घी वगैरह ले लीजिएगा, ताकि अंदर अच्छा खाना नहीं लगता है, बाहर का इतना ज़्यादा आइटम रहता है, अंदर जाके आदमी उब जाता है।
हाँ, गुटखा वगैरह नहीं ले जा सकते क्योंकि अंदर जो सफाई का काम होता है वो कैदियों को ही करना रहता है। गुटखा दे देंगे तो खा के थूक देगा। पहुंच वाले सब गुटखा खाते हैं सर, सिगरेट अलाउ है, ये सब चीज़ें अलाउ है, बस गंदगी वाला चीज़ नहीं। हम तो कहते हैं भाई जब हर चीज़ अंदर अलाउ है, बस आपका पहुँच होना चाहिए। अगर आपके पास पैसा और पहुँच है ना तो जेल और बाहर में कोई खास फर्क नहीं समझ में आएगा। ऐसे नॉर्मल वालों के लिए सारे नियम कानून है। अब मिलने का मतलब ये नहीं कि डेली डेली मिलने जा रहे हैं, हफ्ते में आपको 3 बार ही मिलने दिया जाएगा। और बड़ा अपराधी है तो 2 बार, कई कई जगह तो हफ्ता में एक बार अलाउ करता है। और कुछ ऐसे भी अपराधी रहते हैं बहुत खतरनाक, उनको अलाउ नहीं करता है मिलने। तो ऑन एन एवरेज आप हफ्ते में 3 बार किसी से जाके मिल सकते हैं। 15 से 20 रुपए की आपको रसीद लगेगी मिलने के लिए। जेल के अंदर स्टडी रूम होता है, वहां जाके आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। लाइब्रेरी तो इतना अच्छा होता है कि उतना अच्छा इसे आपको नॉर्मल लाइब्रेरी नहीं मिलेगी। आप वहां से अंदर जाके पढ़ाई भी कर सकते हैं। इग्नू से आपको सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, आपका एग्जाम वगैरह भी होगा, आप वहां से पढ़ाई कर सकते हैं। सो जो आप बाहर में पढ़ाई नहीं किया <laughs> मार काट करके अंदर जाएगा, लेकिन हाँ हम उसमें पढ़ते हुए भी देखे हैं। जेल के अंदर हर एक कैदी को खुद ही काम करना होता है क्योंकि अंदर सिपाही कम रहते हैं, मार धार करिएगा खूब पिटा जाइएगा ना तो आके छोड़ा देंगे सब। अंदर शांति से रहना चाहिए। अंदर भी जेल के अंदर भी ना ग्रुप होता है, वो उसके ग्रुप का है, वो उसके ग्रुप का है। अगर आपको ज़्यादा दिन तक रहना है तो ग्रुपबाजी समझ जाइएगा, नहीं तो कुटा के आएंगे। उसमें क्या होता है, माली का काम होता है। जो जेल का कैंपस बहुत बड़ा होता है, जेल छोटा वोटा नहीं होता। अंदर जाएंगे तो एक दूसरे दुनिया है, वहाँ अंदर सब्जी वगैरह बोई गई रहती है, यही सब्जी आपको बनाने के लिए आ जाती है, कुछ अलग से भी सब्जियाँ वगैरह आती हैं, तो इसमें भी काम कर सकते हैं। कुक वाला खाना बनाने वाले में भी काम कर सकते हैं। सबसे टफ यही काम होता है, सबके लिए खाना बनाओ, वो भी टाइम से बनाओ। यहाँ पर इसके अंदर कुछ फैक्ट्रियां भी होती हैं जहां पे आपको सोफ़ा बनाने के लिए आता है, कपड़े सिलने के लिए भी दे दिए जाते हैं सब। और जो होली में जो गुलाल लगाते हैं अबीर, वो भी इसके अंदर पीस के बनाना रहता है। कई सारे काम होते हैं। लेकिन ये जो काम वाला डिपार्टमेंट है ना, फैक्ट्री वाला डिपार्टमेंट, ये उसी को दिया जाएगा जिसको कोर्ट ने सजा सुना दिया है। लेकिन अगर कोर्ट ने आपको सजा नहीं सुनाया, अभी आप पर मुकदमा ही चल रहा है, तो इस पर नहीं देंगे सब, आपको ये सब हल्का हल्का काम कराएंगे सब। इस काम के बदले आपको पर डे का 20 रुपया मिलता है, यानी महीने के आपको टोटल 600 रुपया मिलने वाले हैं। आपको काम करना पड़ेगा, अगर आप काम नहीं करिएगा तो बदले में आपको एक बार पैसा देना पड़ेगा। ये पैसा पर मंथ नहीं लगता है, एक के बार जाइएगा तो जेलर पूछेगा काम कीजिएगा कि पैसा दीजिएगा, तो जो पैसा देते हैं उसे हाथा कहा जाता है। अब ये जो हाथा का अमाउंट होता है ये डिपेंड करता है अलग अलग जेल पे, थोड़ा सा डिफरेंट होता है, लेकिन एक ही बार इस हाथा को देना रहता है। लेकिन अगर आप काम करेंगे तो अच्छा रहता है। कोशिश करिएगा आप लोग अगर बाय the way गलती से चले, देखिए ऐसा नहीं है कि आप मर्डरे करके जाइएगा, आपको कभी गलती से भी फंसाया जा सकता है। हम लोग को बड़का कहीं बम फोड़े थे लोग, हम लोग का भी क्या था भाई, स्टूडेंट्स की मांग कर रहे थे लोग, उठा कर डाल दिया उसमें, तो काम का आप कर सकते हैं उसमें। तो ये सब काम थोड़ा सा ईजी रहता है। काम का मतलब फ़ायदा क्या होता है कि आपको खाना अनलिमिटेड मिलेगा, आप जितना खाना चाहें खा सकते हैं, और खाने की थोड़ी सी कैटेगरी थोड़ी आपकी अच्छी कर दी जाती है। बट अगर आप काम नहीं कीजिएगा तो आपको खाना गिन के मिलेगा, 4 रोटी 6 रोटी, इससे ज़्यादा नहीं मिलेगा, चाहिए तो लिखवाइए वगैरह। तो काम करने वालों को कुछ अच्छा फैसिलिटी दी जाती है। देखिए कई लोग को लगता है कि जेल में ना जो एक दिन होता है वो 12 घंटे का होता है, ऐसा नहीं है। पहले अंग्रेजों के समय होता होगा ये, लेकिन अभी के समय में जो जेल का कानून है वो एक जैसे आपके लिए 24 घंटे का एक दिन होता है वैसे जेल में भी होता है। अब कुछ लोग कहते हैं किसी को 10 साल की सजा हुई तो 5 साल में आ जाएगा, ऐसा फिल्मों में भी होता था पहले का ही तब। लेकिन अभी के समय में अगर आपको 10 साल की सजा हुई तो 10 साल बाद निकलेंगे, यानी आपके लिए भी दिन जो है वो 24 घंटे का ही है। और दूसरा, कुछ लोग को लगता है कि उम्र कैद में आदमी 14 साल में छूट जाता है। देखिए उम्र कैद का मतलब होता है कि आपको जिंदगी भर जेल रहना है, आजीवन कारावास रहना है। ये 14 साल की बात क्या है कि जज ने अगर आपको सुना दिया कि आपको उम्र कैद की सजा है तो संविधान में लिखा गया है कि अनुच्छेद 72 के तहत तथा अनुच्छेद 161 के तहत, अनुच्छेद 72 के तहत राष्ट्रपति और 161 के तहत राज्यपाल आपकी सजा को माफ कर सकते हैं। तो ये जो 14 साल का थ्रेशोल्ड बनाया गया है कि राज्यपाल और राष्ट्रपति जो है ये उम्र कैद को 14 साल से पहले नहीं माफ कर सकते हैं। तो बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो 14 साल जेल बिता देते हैं ना, तो ऐसा कहा जाता है कि 14 साल तक किसी को समाज से अलग कर दीजिएगा तो नॉर्मल व्यक्ति जो छोटा मोटा गुंडा है उसका बाकी सबसे संपर्क टूट जाता है तो उसे माफ कर दिया जाता है। तो जनरली 14 साल में छूट जाते हैं, वो छूटते नहीं है बल्कि राष्ट्रपति या राज्यपाल माफ कर देते हैं कि चलो यार गलती, बहुत बार तो अपराध आवेश में आके हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सबको छोड़ देता है, कुछ कुछ एकदम शातिर अपराधी होते हैं उन्हें नहीं छोड़ा जाता है। तो ये 14 साल मिनिमम है कि आपको इतना रहना ही है, इसके बाद राष्ट्रपति या राज्यपाल माफ करेंगे तब समझिएगा। अब एक चीज देखेंगे कि जब जज जो होता है जब फांसी की सजा सुनाता है तो दो चीजें इस पर ध्यान दीजिएगा। फांसी की सजा सुनाने के बाद वो स्याही को, कलम को तोड़ देता है, वो इस बात का संकेत है कि अब हम आपके ये जो फांसी की सजा सुना दिए हैं ना, हम जज होने के बावजूद भी अब इसमें कुछ बदलाव नहीं कर सकते, यानी ये कलम अब मेरी किसी काम की नहीं रह गई, क्योंकि हम ये कलम रहने के बावजूद आपकी सजा में अब कुछ चेंजिंग नहीं कर सकते। इसलिए जज को बड़ा सोच समझ के फांसी की सजा सुनानी पड़ती है और तोड़ देता है। ये तोड़ने की प्रक्रिया एक संकेत है, ऐसा नहीं है कि उसमें तो क्या दूसरा कलम से नहीं लिख देगा, ये केवल एक दिखाने के लिए संकेत होता है। कैसे दुल्हा जाता है तो एक परछावना होता है उसका, वैसे एक तरह से समझिए तो ये। और इस पर लिखा जाता है टू हैंग टिल डेथ, लटकाओ तब तक जब तक मर ना जाए। क्योंकि इतिहास में एक बार घटना हुई थी, एक जज साहब ने फैसला सुना दिया था कि इस अपराधी को फांसी पर लटका दिया जाए। अब जब उसे लटकाया गया तो कहा जाता है कि वकील जो था वहां पर ऑब्जेक्शन कर दिया कि लटका दिए अब हटा दीजिए, क्योंकि आपने ये कहाँ कहा है कि लटकाया जाए तब तक जब तक ये मर ना जाए। अब तो लटकाने का फैसला दिए थे, फांसी पर लटक गया, आप जल्दी उतारिए। इस तरह की एक कई सारे पहले के मिथ हैं। अब इसके 100% सत्यता की हम गारंटी नहीं लेते हैं क्योंकि ऐसी कहानियां बहुत हैं। तो वो लिख देता है कि हैंग टिल डेथ, तब तक लटकाइए जब तक ससुरा मर नहीं जाता है। तो फांसी की जब सजा दी जाती है तो जल्लाद जब सजा दे देता है तो वहाँ एक मजिस्ट्रेट रहते हैं, एक डॉक्टर रहता है और जेल सुपरिटेंडेंट रहता है। फांसी पे लटके ही रहिएगा, डॉक्टर चेक करेगा, अरे सोच रहा अभी बचल है, छोड़ दो, अभी 10 मिनट और छोड़ दो। तब तक डॉक्टर नहीं कह देता, जब तक कि मर नहीं गए तब तक आपको लटकैले रह जाएगा। फांसी जो है वो अक्सर मॉर्निंग में ही दी जाती है, क्योंकि जेल प्रशासन के ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी फांसी की होती है। वो सुबह सुबह इसे निपटा देना चाहता है और सुबह के समय जनता, मीडिया भी उतने ज़्यादा एक्टिव नहीं होती है। खैर ये सेकेंडरी वजह होता है। फांसी घर में जब कैदी को लाया जाता है तो जल्लाद इस कैदी का चेहरा नहीं देख पाता है, क्योंकि पुलिस पहले ही उसके चेहरे को काले कपड़े से ढक देते हैं। जल्लाद जो होता है उसे काले कपड़े में पहना के फिर फांसी पर लटकाता है। इसे कपड़े ढकने का एक और रीजन है कि जब फांसी लगाई जाती है, किसी को फांसी दिया जाता है तो उसके आंख वगैरह काफ़ी मतलब तड़पता है, तो एक होता है ना कि थोड़ा सा खराब लगेगा, उस वजह से। तो यहाँ पर जो जल्लाद होता है इसे पहले ही इसको फांसी लगाने से पहले इसे कपड़ा ढक के इसको लटका दिया जाता है। लटकाने से पहले इसे जब फांसी देना होता है तो उससे पहले इससे पूछी जाती है आखिरी ख्वाहिश। यहाँ वो अपने पसंद का खाना खाने को कह सकता है, अपने रिश्तेदारों से मिल सकता है या कोई धार्मिक ग्रंथ कह सकता है कि हम उसको पढ़ना चाहते हैं। इससे ज़्यादा उसकी कोई ख्वाहिश नहीं पूरी की जाएगी। ऐसा नहीं कहेगा कि हमको मर्सिडीज में घुमा दीजिए, ये मरने वाला होता है, इसकी ख्वाहिश क्या बची रहती है इन सबको, तो अपने तबीयत खराब हो जाता है। जब इसके कपड़े में जल्लाद जब फांसी देने जाता है तो इसके कान में कहता है कि मुझे तुम माफ़ करना, मतलब ये हमारी ये तो मजबूरी थी, भगवान के लिए मुझे माफ़ कर दो या अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दो, तुम्हें अपने भगवान का वास्ता, जिस धर्म का ये अपराधी है। क्योंकि भाई इसमें कैद ये जो जल्लाद का इसका क्या दिक्कत है, इसको तो जज ने जो आदेश दिया वो इसको पालन करना है। फांसी के बाद इसके जो बॉडी होती है वो पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया जाता है, फिर घर वालों को दे दिया जाता है, आप जिस धर्म के हैं उस धर्म के हिसाब से इनका अंतिम संस्कार आप कर लीजिए। I hope आप जेल मेनू समझ गए होंगे। नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे कि फर्जी FIR से कैसे बचा जा सकता है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।